थ्री मेजर कंसेप्ट्स मैं आप लोगों से डिस्कस करना चाह रहा हूं। ये कंसेप्ट्स अगर आप अपनी जिंदगी में यूज करते हैं तो ये ह्यूज इंपैक्ट कर सकते हैं आपकी लाइफ पर, आप बहुत अच्छा अपनी जिंदगी में प्रोग्रेस कर सकते हैं। फर्स्ट जो है वो ये है कि डर के आगे जीत है। डर को जिंदगी से निकाल दो, कभी भी डरो मत किसी भी चीज से। फियर नहीं होना चाहिए आपकी जिंदगी में। अगर आप फियर को रखते हैं, अगर डर को पाल रहे हैं, तो आप कोई भी काम करने से डरेंगे, कोई भी छोटा इन्वेस्टमेंट करने से डरेंगे, कोई भी डिसीजन लेने से डरेंगे। तो डर के आगे जीत है। अगर आप जीतना चाहते हैं किसी भी वर्क में, किसी भी काम में प्रोग्रेस करना चाहते हैं, चाहे आप स्टूडेंट्स हैं, आप एग्जाम दे रहे हैं, चाहे आप बिजनेसमैन हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, चाहे आप जॉब करना चाहते हैं, जहां आप कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं, तो जो भी काम करना चाहते हैं, आप डर को निकाल दो, फियर को निकाल दो। फियर को निकाल कर, डर को निकाल कर जब आप करेंगे तभी आप उसमें तरक्की कर पाएंगे। तो फियर को आप आज ही अपनी जिंदगी से निकाल दीजिए, बिकॉज डर के आगे जीत है। ये फर्स्ट कंसेप्ट है जिसको आपने हमेशा याद रखना है। सेकंड जो कंसेप्ट है, डर के आगे जीत तो हो गई, लेकिन उस जीत को करने के लिए जो भी आप करना चाहते हैं उसका होमवर्क अच्छे से करें, उसको अच्छे से सीखें। स्किल्स को आपने अच्छे से सीखना है, स्किल्स को आपने डेवलप करना है। अगर आप स्किल्स को अच्छे से डेवलप करेंगे, चीजों को अच्छे से सीखेंगे, तो डर के आगे जीत है। और जीतेंगे भी तभी अगर आपने वो चीजों को सीखा होगा। अगर बिना सीखे आप डाइव लगा दोगे उस चीज में तो आप डूबोगे ही। एक लड़का था, वो खड़ा था एक तालाब के बाहर, बहुत सारे लोग उसमें तैर रहे थे, तालाब के अंदर छलांग लगा रहे थे और स्विमिंग कर रहे थे। वो भी देख रहा था, उसने सोचा ये क्या है, ये तो मैं भी कर लूंगा, स्विमिंग करना बहुत इजी है, जैसे ये कर रहे हैं वैसे मैं भी कर लूंगा। उसने ना आगे देखा ना पीछे देखा, डाइव लगा दिया उस स्विमिंग पूल के अंदर और डूब गया, बिकॉज उसने स्विमिंग सीखा नहीं। उसने सोचा ये भी कर रहे हैं, मैं भी कर लूंगा। तो सबसे पहले चीजों को सीखिए, तो डर के आगे जीत है। स्किल्स को डेवलप कीजिए। टू कंसेप्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने माइंड में आज से ही रख लें कि हमने डर के आगे जीत है, हमने जीतना है। सेकंड, हमने स्किल्स को डेवलप करना है। जो भी हम करने जाएं उनको अच्छे से सीखें, उसके जो भी परिणाम हैं उनको देखें, उनको स्टडी करें, फिर उसके अंदर हम लोग डाइव लगाएं। थर्ड जो कंसेप्ट है जो काफी इंपॉर्टेंट है कि आपने बड़ा सोचना है, हमेशा बिग बिग सोचेंगे तो आप बिग बनेंगे। तो बड़ा सोचो हमेशा। एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर कोई सोच रहा है कि मैं मारुति की कार लूंगा पैसे कमाने के बाद, आगे बढ़ने के बाद, तो आप ये सोचिए कि मैं BMW लूंगा, मैं ऑडी लूंगा, मैं एक बड़ा बंगलो बनाऊंगा, बड़ा घर बनाऊंगा। तो ये चीज आपने बड़ा सोचना है, छोटा नहीं सोचना। और उसके अंदर लॉ ऑफ अट्रैक्शन, मतलब लॉ ऑफ अट्रैक्शन को आपने प्ले करना है। अपने माइंड में हमेशा यही सोचना है कि मैं ऑडी चला रहा हूं, मैं बीएमडब्ल्यू चला रहा हूं, मैं एक बड़े घर में हूं, मैं एक अच्छे घर में हूं, मेरा अच्छा रिलेशन है सबके साथ, मेरी बहुत अच्छा जो सिस्टम है वो बना हुआ है, सभी मुझसे प्यार कर रहे हैं, सभी मुझे अच्छा समझ रहे हैं, सभी के साथ मेरा रिलेशन जो है वो बहुत अच्छा डेवलप हो रहा है। तो ये तीन जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं इनको आपने हमेशा माइंड में रखना है। फर्स्ट, डर के आगे जीत है, आपने डरना नहीं है, फियर को निकाल देना है। सेकंड जो है कि आपने हमेशा स्किल्स को लर्न करना है, चीजों को सीखना है, वो चीजों को सीखने के बाद उसके साथ आपने काम करना है। जो भी आप करना चाहते हैं सीखने के बाद डर के आगे जीत है, उसमें आप डाइव लगाएंगे। थर्ड जो है कि आपने हमेशा बड़ा सोचते रहना है, अच्छा सोचना है और वो चीजों को अचीव करने के लिए उसमें अपने आप को इंप्लीमेंट करना है कि मैं इसमें हूं, इस वक्त मैं बहुत अच्छे वातावरण में हूं, मेरे आसपास ये सारी चीजें हैं, उसमें आपको रियलाइज करना है कि ये सारी चीजों में मैं अब ऑलरेडी अवेलेबल हूं, ये सब मेरे पास है, मैं बीएमडब्ल्यू चला रहा हूं, मैं ऑडी चला रहा हूं, या जो भी गाड़ी बड़ी आप पसंद कर रहे हैं उसको आप ड्राइव कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। अगर आप तीनों कंसेप्ट्स को अपने माइंड में बिठा लेते हैं जो मैंने आपको अभी बताए हैं, तो आप जिंदगी में बहुत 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 अच्छा कर सकते हैं, बहुत ग्रो हो सकते हैं और बहुत आगे बढ़ सकते हैं। तो ये वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ अगले कंसेप्ट के साथ। Thank you very much, tata, bye bye.